हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो आपको टाइटल देख के और थंबनेल देख के पता ही है हम बात करने वाले हैं बस सिस्टम के बारे में। तो आज हम बात करने वाले हैं किस तरह से हम bus booking system सेटअप कर सकते हैं। इंडिविजुअल अगर कोई बस चलाता है जिसकी काफ़ी सारी बसें चलती है, ट्रैवलर है, तो रेड बस स्लाइटली डिफरेंट होता है, बट एग्जांपल के लिए कि हमारे वेल नोन जो नेम है वो रेड बस ही है। रेड बस वर्क जो करता है वो वर्क करता है आपके ये रेड बस मार्केट प्लेस। रेड बस की खुद की बसें नहीं है। यहाँ पे जो हम बनाएंगे वो इंडिविजुअल जो बस ऑपरेटर होता है, ट्रैवलर होता है, उसके लिए, ठीक है। तो वह कैसे करना है, सीधी सी बात है, आप जिस भी लोकेशन पे जाना चाहते हैं, ठीक है, आप उसकी जो भी आपकी बोर्डिंग डेस्टिनेशन है वो डालेंगे। देन जो भी आपकी मेन डेस्टिनेशन है आपने वो डाला, हाँ, आपने डेट सेलेक्ट करी, समथिंग लाइक तो आप बस सर्च करते इस तरह से वर्क करता है। सेम चीज़, पर इसमें क्या होता है, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट बसें आ रही है, पर इसमें क्या होगा कि आपकी जो भी बस होगी आप उस तरह से वर्क करेंगे। तो इसके जो हमें स्क्रिप्ट चाहिए वो है हमारी बस ticket booking system, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, तो ट्राई करके देखते हैं। तो क्या करना है, फर्स्ट हमें लाइव प्रीव्यू पे क्लिक कर लेते हैं। आई थिंक लाइव प्रीव्यू में ऑलरेडी खुला हुआ है। तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस मिलेगा और इट्स क्वाइट गुड वन, ठीक है। यहाँ पे आपको ऑनलाइन के चैटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। जो भी आपने पिकअप लोकेशन सेट करी होगी, जो भी आपकी मेन जो लोकेशन है वह जहाँ पे आप जाना चाहते हैं, फाइनल डेस्टिनेशन, वो हो गया। डेट सेलेक्ट किया, क्लिक क्लिक करेंगे, आपको जो भी आपकी कोई बस अभी है ही नहीं, सेकंड पॉइंट तो कोई बस ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको बस यहाँ पे मिल चुकी है, कितनी देर की बस है, कौन से दिन ऑफ रहती है, ठीक है, क्या फैसिलिटीज़ है। सिलेक्ट सीट पे आपने क्लिक किया, ठीक है, कुछ इस तरह का आपको ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। कैसे होगा ये ऑटोमेटिकली जाएगा कि आपको डिसाइड करना कितनी बसें होती है यहाँ पे ऑटोमेटिकली। उसके बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक किया, कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जो भी आपका पेमेंट गेटवे होगा वो सारी डिटेल्स होंगी, आप उसको फुलफिल कर देंगे कि कहाँ से आप चढ़ेंगे, कहाँ पे आप उतरेंगे, मेल फीमेल वगैरह बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो हमने सीट ट्वेल्व सीट ले ली, ठीक है, और आप पेमेंट गेटवे करेंगे और आपकी बेसिकली बुकिंग हो जाएगी। एज सिंपल एज दैट। आपको अकाउंट साइन अप करना है, ठीक है, कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। अब इसको हम सेटअप करते हैं। तो फर्स्ट हमें क्या चाहिए, of course hosting and domain, तो जो हमारे पास है उसको हम अपलोड कर देते हैं और तब तक एक डाटाबेस क्रिएट कर लेते हैं। डाटाबेस क्रिएट हो गया हमारा और आई थिंक स्क्रिप्ट भी अपलोड ऑलमोस्ट होने वाली है।
यहाँ पे हमारे पास एडमिन पैनल खुला हुआ है, तो मैं एडमिन पैनल दिखा देता हूँ। बहुत सिंपल सा एडमिन पैनल है। आपको यहाँ पे जैसे हम सेटअप करेंगे तो इस तरह का आपको इंटरफेस दिखेगा, जिसमें डैशबोर्ड से आप सब कुछ देख सकते हैं। It's quite powerful dashboard. जो भी आपके आपके इसमें more than fifteen plus payment gateway आपको फ्री मिलते हैं, तो आप मतलब आपको कोई भी पेमेंट गेटवे की टेंशन नहीं है। आप चाहे इसे किसी भी कंट्री में सेटअप कर रहे हो तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ये भी पता चल जाता है कौन से ब्राउज़र से लॉगिन हुआ है, कौन सा हुआ है, एनालिटिक्स वगैरह सब कुछ यहाँ पे काफ़ी अच्छे से आसानी से आपको समझ पे आ पा, आ पा रहा है। जैसे कोई बुक करेगा तो आपको जो भी टिकट्स हैं वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है। अब इसको हम अपने सिस्टम पे देखते हैं डेमो की जगह। तो हमने यहाँ पे डेमो टू डाला, अपना फोल्डर को एक्सट्रैक्ट किया, जब तक ये हो रहा है इसको खोला और इंस्टॉल। तब तक हमें कुछ परमिशंस देनी है, हम उनको परमिशन दे देते हैं। हमको कैश फाइल को परमिशन देनी होगी, परमिशन चलिए आपको पहले यहाँ पे दिखा देता हूँ, उसके बाद परमिशन देता हूँ। तो ऑलमोस्ट ये आपकी चीज़ें ये होंगी। यहाँ पे आपको परमिशन का इशू आएगा, तो कोर पे जाना है, स्टोरेज, स्टोरेज को हमने परमिशन दी, ऐप को हमको परमिशन देनी है, फ्रेमवर्क और लॉग फोल्डर को हमको परमिशन देनी है। ये हमने परमिशन दे दी। जैसे हम रीचेक करेंगे देखो हमारी सारी परमिशन हो गई। नेक्स्ट आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आपका जो भी आपका परचेज वेरिफिकेशन कोड है आपको वो डाल देना है। उसके बाद आपने डाटाबेस डिटेल डाल दी, तो मैं जल्दी से उसे डाल देता हूँ। उसको डालने के बाद जो भी आपका डाटाबेस, आपको डाटाबेस और जो भी आपका क्रेडेंशियल आपने सेट करें वो सारी चीज़ें आपको डाल देनी है। जब आपके सारी इन्फॉर्मेशन हो जाएगी कुछ इस तरह का दिखेगा और इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे आपकी इंस्टॉलेशन हो जाएगी। एंड आपको एडमिन पैनल है उसको यहाँ पे एक एडमिन का फोल्डर होगा उसको डिलीट कर देना है, क्योंकि अगर दोबारा से आप क्लिक करेंगे तो दोबारा से इंस्टॉलेशन मोड ओपन हो जाएगा। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो जल्दी से जो भी आपने क्रेडेंशियल डाले थे आप उसे डाल लीजिए और कुछ इस तरह का आपका सेम इंटरफेस आप देख सकते हैं आपका ओपन हो जाएगा। अब हम सेटअप करते हैं, ठीक। जब भी कोई यूज़र होगा तो यूज़र बनेगा तो वो आपको यहाँ पे दिखेगा। Let's start from the basic settings. General settings में जाके आपका जो भी आपको करेंसी यूज़ करनी है वो करेंसी यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। जो भी आपको सिंबल यूज़ करना है तो आप सिंबल वगैरह अपडेट कर सकते हैं। तो वो हमारे में होगा रुपीज़ का सिंबल, तो बस हमें ऐसे कॉपी कर लेना है और अपलोड कर देना है, ठीक है। तो यूज़र रजिस्ट्रेशन आपको करवाना है तो आप इसे अनेबल डिसेबल कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से काफ़ी सारे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे कि अभी के लिए मैंने इनको क्लोज़ कर दिया है। नॉर्मली आप इसको रखेंगे जैसे ईमेल वेरिफिकेशन या एसएमएस वेरिफिकेशन, ठीक है। देन आपको लोगो का ऑप्शन आता है, यहाँ से आपके जो भी आपके फैब आइकन लोगो है या मेन लोगो है साइट का उसे आप चेंज कर सकते हैं। अब हम जिस साइट पे मेन पे गए थे वहाँ पे हमें लाइव चैट का ऑप्शन था, वो हमें इसके थ्रू मिलता है, तो उसको आप कॉन्फ़िगर कर देंगे अपनी एपीआई की के थ्रू, तो आपके पास लाइव चैट का ऑप्शन आ जाएगा।
अगर इनकेस आपको एसएमएस भेजना है किसी को, क्या मैसेज जाएगा, तो वो सारी टेम्पलेट्स यहाँ से आप उसे मैनेज करेंगे। अब चलते हैं जो हमारा मेन चीज़ है वो कैसे होगी हमारी बुकिंग काउंटर और किस तरह से हम सेटअप करेंगे ट्रिप्स को। तो फर्स्ट हमें यहाँ पे काउंटर्स बनाने होंगे। तो मैं एक रूट पे बस बनाना चाह रहा हूँ जिसका नाम है ग्वालियर, ठीक है ठीक है। तो सिटी का नाम भी मैंने ग्वालियर दे दिया। काउंटर यहाँ पे जो भी एक एड्रेस है आपका, आपने मतलब जो भी बस स्टॉप का एड्रेस है जहाँ से बस चलेगी आपने वो दे दिया और वहाँ का नंबर, ठीक है। सेम दूसरी बस में चल जो जो डेस्टिनेशन के है उसका दिल्ली, अब मल्टीपल बनाना है आपको बेसिकली, जहाँ जहाँ पे आपकी बस चलेगी। अगर बीच में आपकी बस रुकती भी है कहीं पे, स्टॉप्स होते हैं ना, तो आप उनके भी पॉइंट्स बनाएंगे, ठीक है। ये हो गया। अब अब यहाँ पे आता है जो हमने लेआउट देखा था, वो क्या होता है, जैसे टू बाई थ्री, एक साइड दो होती है, एक साइड तीन होती है, हाँ, या टू बाई टू, ठीक है। तो आप उस तरह से भी आप कर सकते हैं कि टू बाई टू की बसें मेरे साथ दोनों दोनों साइड दो दो बसें, दो दो सीट है, ठीक है। अब यहाँ पे टोटल नंबर, टोटल सीट कितनी है, क्या फैसिलिटी है, ये सारी चीज़ें। तो हम यहाँ पे बस ही दे देते हैं कि बस की नाम, ठीक है। लेआउट है हमारा टू बाई टू, ठीक है। कितनी बसें हैं, तो बीस सीट है, तो ठीक है। आप ऐसे सीट का नंबर वगैरह दे सकते हैं। तो इस केस में हम सिर्फ देंगे फाइव सीटें हैं, अदरवाइज टाइम लग जाएगा। A one, B one, B two, B three, five, ठीक है। आप और भी अच्छे दिखते हैं। अब आप उसको क्या क्या फैसिलिटी दे रहे हैं, जैसे कि आप सॉफ्ट ड्रिंक दे रहे हैं या कुछ और देना चाह रहे हैं, तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। अभी हम बात करेंगे कहाँ पे वो आपको यहाँ पे एमिनिटीज़ का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। एसी या नॉन एसी है तो एसी बस है, तो आपने यहाँ पे ओके नंबर वाइज वैसे डाला होगा, तो बस आप मेरा पॉइंट समझ गए, इसलिए हम एक ही बना देते हैं। तो नंबर ऑफ़ सीट, तो हमने एक नंबर दे दिया, ठीक है। तो आप यहाँ पे जितनी भी आपके पास सीट है उतनी आपको सीट्स यहाँ पे मिल जाएंगी, उनको आपको नंबर असाइन करना है, ठीक है। अब यहाँ पे आता है व्हीकल, जो भी बस है तो बस का कोई नंबर होगा, तो दिल्ली बस कर देते हैं इसको हम, और इसको हम दे देते हैं जो भी इसका चेजेस नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर और मॉडल नंबर है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपने यहाँ पर डाल दी। उसके बाद आते हैं व्हीकल ट्रिप पे, ठीक है। अब मेन चीज़ हमने बना लिया, कहाँ पे कहाँ कौन कौन से पॉइंट पे बस रुकेगी और कितनी बस में सीट है। अब यहाँ से पॉइंट आया, ये है ग्वालियर टू दिल्ली बस, ये ग्वालियर से चलेगी, रुकेगी दिल्ली पे। इनके और स्टॉप होते हैं तो हमको वो स्टॉप्स बनाने होते हैं, ठीक है। तो अभी हमारे पास नहीं है। टोटल टाइम पाँच घंटा, टोटल डेस्टिनेशन तीन सौ पचास किलोमीटर, ठीक है। आपने डाल दिया, बस रूट यहाँ पे हो गया। अब ये बस कब चलती है और किस दिन नहीं चलती है, तो हमने यहाँ पे डाला, आ, वो, हमने यहाँ पे डाला ये चलती है रात को साढ़े आठ पे और सुबह पहुँचा देती है छः बजे। वैसे ज़्यादा टाइम हो गया पाँच घंटे से, पर एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। अब आ, वो यहाँ पे आएगा टिकट प्राइस, तो हमने टिकट प्राइस डाला बस का रूट ये था, ठीक है, आठ सौ रुपये, ठीक है, सोर्स डेस्टिनेशन से, ठीक है, ये हो गया। जो मैं आपको बोला था कि किस दिन नहीं चलती वो सारी यहाँ से। तो हमने यहाँ पर डाला बस टाइटल के लिए, ठीक है, रूट ग्वालियर ये, ये इतने में चलती है, ग्वालियर से चलती है एंड दिल्ली पे होती है। किस दिन नहीं चलती है, Friday के दिन नहीं चलती है। इस तरह से आपने कर लिया और आपने यहाँ पे व्हीकल असाइन कर दिया कि ये वाली बस थी, ये वाली बस इस रूट पे ये वाली बस चलती है। तो इस तरह से आप कोई भी अपनी बस कर देंगे। अब इसके बाद आपको क्या होता है, फ्रंट एंड साइड पे जाके आप बुक कर सकते हैं, ठीक है।